दोस्तों अगर आप भी कोरोना वाइरस के जल से जल्द खत्मूने का इंतजार कर रहे हैं तो इस वीडियो को अभी दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तों कोरोना वाइरस का बढ़ता संक्रमर दुनिया भर के लिए चिंता का सबब बना हुआ है राहत की बात ये है कि भारत समयत कई देश इसकी वैक्सीन बनाने के काफी नजदीक है रूस ने तो पहले ही वैक्सीन बना लेने का दावा किया है वहीं दूसरी और इसके इलाज के लिए अब कई सारी दवाय भी उपलब्द है अब दोस्तों आपको बता देगी भले ही कोरोना वायरस भारत में आतंक मचा रहा हो लेकिन अब इसकी उल्टी गिंती शुरू हो गई है जिहां कोरोना वायरस संक्रमण के बीच राहत की खबर ये आई है कि देश में कोरोना मरीजों की संक्या दोगनी होने की दर बढ़कर 30 दिन हो गई है पहले ये दर 24 दिन थी बता दें कि कोरोना मरीजों की संख्या दोगनी होने की दर बढ़ने का मतलब ये है कि देश में कोरोना का ग्रोथ रेट भी कम हुआ है इसके अलावा दोस्तों देश में कोरोना वाइरस संक्रमन से ठीक होने वाले लोगों की संक्या से भी लगातार निरंतर इजाफा हो रहा है केंद्री स्वासर मंत्राले के अनुसार कल के दिन में अब तक कि सबसे जादा लोग ठीक हुए है पिछले 24 गंठे में 62,282 लोग देश भर में कोरोना फ्री हुए हैं कोरोना महामारी के दौरान एक दिन की ये सरवादिक रीकबरी है वहीं अब तक कुल 21 लाख लोग कोरोना से ठीक हो चुके हैं और रीकबरी रेट भी 75 फीजदी से अधिक हो गया है दोस्तों आपको एक और खुशी के बाद बता दे कि भारत के रीकबरी रेट में लगातार वृद्धी हो रही है और कोई भी दिन ऐसा नहीं गया जब रीकबरी रेट पिछले से बहतर ना हो इसके अलावा दोस्तों राजधानी दिल्ली में तो ये रीकबरी रेट 92 परसेंट तक पहुँच गया है और माना जा रहा है कि अगस के खदम होते होते भारत का रीकबरी रेट 85 परसेंट के पार हो सकता है ऐसे में दोस्तों अब भारत में कोरोना की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है इसी बात पर इस वीडियो को एक लाइक तो करी दीजे और साथ ही जाद नीचे कमेंट में जैहिंद भी जरूर लिखिएगा अब दौस्तों को बता थे कि वैकजानेकों का ये मानना है कि वैकसीन के अलावा एक और चीज़ जिसे कोरोना को हराया जा सकता है वो है हर्ड इम्युनिटी और इसमें भी खुशी की बात तो ये है कि भारत के लोगों में हर्ड इम्यूनिटी दिन बाद दिन बढ़ती जा रही है एक्सपर्ट मानते हैं कि कुछ भारतियों, शहर, महले और कस्वों हर्ड इम्यूनिटी के बेहत नजदीक हैं और दुनिया के कई इलाकों से पहले इसे हासिल कर सकते हैं उधारर के लिए मुंबई का धारावी पिछले दो महीनों से लगबख जीरो ट्रांसमिशन दर्ज कर रहा है ये अलाका अप्रेल मई में देश का सबसे बड़ा होट स्पॉट बना हुआ था इसके अलावा दुस्तों अगर सब कुछ ठीक रहता है तो भारत इस साल के आखिर तक कोरोना वाइरस की वैक्सीन हासिल कर लेगा देश में बनी और ट्राइल से गुजर रही दोनों कोरोना वैक्सीन 2020 के अंध तक उपलब्ध हो सकती है ये दावा है केंद्रिय स्वास एवं परिवार कल्यान मंत्री डॉक्टर हर्श वरदन खा अंग्रेजी अकवार हिंदोस्टान टाइम्स को दिये इंटर्वियू में उन्होंने कहा कि भारत बायो टेक की बनाई गई वैक्सीन को वैक्सीन साल के आखिर तक उपलब्ध हो सकती है उन्होंने कहा कि हम 2021 की पहली तिमाही में वैक्सीन इस्तिमाल करने के लिए तयार हो सकते हैं हैल्थ मिनिस्टर के मताबिक दुनिया भर में वैक्सीन ट्राइल को फास्ट ट्रेक किया जा रहा है सौधेशी टीको का ट्राइल साल के आखिर तक पूरा होने की उम्मीद है उन्होंने कहा कि तब तक हमें पता चल जाएगा कि ये टीके कितने असरदार है हर्ष बर्दन ने कहा कि सीरम इस्टिटूट आफ इंडिया पहले से ही आक्सफोर्ड यूनिवस्टिक के वैक्सीन का उच्पादन कर रहा है ताकि बाजार तक उसके पहुंचने का समय कम किया जा सके उन्होंने बताया कि बाकी दोनों टीकों को बनाने और बाजार में उतारने में कम से कम एक महीने का वक्त और लग सकता है ऐसे में आकर तक ये टीके उपलब्द होने की उम्मीद जताई जा रही है ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है क्या भारत की वैक्सीन साल के अंत तक आ सकती है या नहीं अपनी राय नीचे कमेंट मॉक्स में जरूर दीजिएगा दोस्तों कोरोना वायरस की वैक्सीन दुनिया की पहली वैक्सीन है जिसे इतनी जल्दी तयार किया गया है इससे पहले कंट माला रोग यानि कि मम्स की वैक्सीन सबसे कम वक्त में तैयार की गई थी हलाकि उसमें भी चार साल का समय लगा था दुनिया में इस पर हो रहे काम को देखें तो लोगों के इस्तिमाल में लाय जाने से पहले ही दो दरजन वैक्सीन इसी रेस में हैं कुछ वैक्सीन तो अब ट्राइल के एडवांस स्टेज में भी पहुँच चुकी है कई देशों के बीच वैक्सीन बनाने को लेकर प्रतीस परदा भी शुरू हो चुकी है रूस, चीन, अमेरिका, ब्रिटेन और भारत अपनी देशी वैक्सीन बनाने के लगवग अंतिम चरण में है इन देशों की कोशिस है कि अन्ने के मकाबले वो जल्दी से तयार कर दे यहां तक की दोस्तों, रूसी राश्पती व्लादीमर पुतिन ने तो ऐलान तक कर दिया कि रूस ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन बना ली है 11 अगस्ट को उन्होंने पूरी दुनिया को ये बात बता दी हाला कि उनके एलान से दुनिया के बाकी देश बहुत जादा प्रभावित नहीं हुए इसका ट्रायल डेटा में जोल बताया जा रहा है और इसमें पार्दरशिता की पूरी तरह से कमी बताई जा रही है इसलिए रूस के दावे पर जादा लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं इसी बीज दोस्तों कोरोना की वैक्सीन को लेकर अब कई सारी बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है जी हाँ पहली बड़ी खुशखबरी की बात करें तो वो है की अमेरिका की मौडरन कंपणी वैक्सीन बनाने की रेस में काफी आंगे निकल चुकी है अमेरिका में सबसे पहले टेस्ट किये गए कोविन-19 की इस वैक्सीन को पहले डो ट्रायल के परिणाम से वैग्यानिक खुश है अब इस वैक्सीन की फाइनल टेस्टिंग चल रही है हाल ही में आई रिपोर्ट से पता चला है कि इस वैक्सीन ने लोगों के इम्यून सिस्टम पर ठीक वैसा ही काम किया है जैसा कि वैक्यानिकों को उम्मीद थी रिसर्च में इस वैक्सीन के कोई गंबीर दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिले है हाला कि स्टडी में शामिल आदे से जादा प्रतिभागियों ने फ्लू जैसे लक्षड की शिकायत की जो कि सामानिता सभी तरह के वैक्सीन लगने के बाद देखे जाते है इन में थकान लगना, सिर्दर्द, ठंड लगना, बुखार और इंजेक्शन लगने वाली जगए पर दर्द होना आम बात है ऐसे में दुस्तों अब ऐसा दावा किया जा रहा है कि रूस के बाद दुनिया को दूसरी कोरोना वारस की वैक्सीन अमेरिका ही ला कर देगा और दुस्तों अगर ऐसा होता है तो यह हम सबी के लिए बहुत ही खुशी की बात होगी क्योंकि अमेरिका और भारत के बीच के जो रिष्टे हैं वो काफी अच्छे हैं इसलिए भारत को वैक्सीन मिलने में जादा मुश्किल नहीं होगी इसी बात पर दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक तो करी दीजिए और साथी साथ नीचे कमेंट में जैहिंद भी ज़रूर लिखिएगा CNN की रिपोर्ट में ये कहा गया है कि अमेरिका बायो टेक्निलोजी कंपनी मॉडरना अमेरिका की ऐसी पहली कमपनी है जो संभावित COVID-19 वैक्सीन के तीसरे चरड़ के क्लिनिकल ट्राइल की प्रक्रिया से गुजर रही है इस कमपनी का लक्ष है कि करीब 30,000 वालेंटियस को ट्राइल में शामिल किया जाए अमेरिकी सरकार के शीर संक्रमिक रोग विसेशय के डॉक्टर एंथनी फॉनसी ने कहा कि चाहें आप इसे कैसे भी ले ले लेकन ये एक अच्छी खबर है ये प्रायोगिक वैक्सीन नेशनल इंस्टिटूट ऑफ हैल्थ और मॉर्डरना इंक दोरा मिलकर बनाई जा रही है इसके अलाव़ दोस्तों अगली बड़ी खुशकबरी की बात करें कंपनी ने अपने बयान में कहा है कि परिशड के पहले चरण में 21-55 वर्ष के स्वयम सेवकों को पहली खुराग दी गई और इसके नतीजे पूरी तरह से सकारात्मक आए है किसी भी व्यक्ति को कोई भी दिक्कत महसूस नहीं हुई है ऐसे में दोस्तों अब सिंगापूर की वैक्सीन भी रेस में शामिल हो गई है अब दोस्तों अगर बात करें हम भारत की वैक्सीन की तो अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस साल की अंत तक भारतियों को आक्सफोर्ड ऐस्ट्राजेनिका की कोरोना वैक्सीन मिल सकेगी ब्रिटेन की आक्सफोर्ड यूनिवस्टी में एस्ट्राजेनिका कमपनी के सहयोग से तैयार वैक्सीन का पहला और दूसरे चनल का ट्राइल सफल रहा है अब इस वैक्सीन का तीसरा और अंतिम चनल का हिूमन ट्राइल शुरू हो चुका है महराश के पूने में सिर्सीरम इस्टीटूट अफ इंडिया भी इस वैक्सीन का साजेदार है जो इसका उतपादन करेगी अगर सरकार इने मंजूरी दे देती है तो ये भी प्रयोग के लिए जल्द ही उतपादित होगा ऐसे में दोस्तों अब इस वीडियो में हम आपको कोरोना वाइरस की आज की कुछ बड़ी खबरे बताने वाले हैं जिहां तो चलिए देखते हैं पहली बड़ी खबर स्वदेशी रैपिड टेस्टिंग किट हुई तयार मातर 9 सेकेंड में होगा कोरोना टेस्ट जिहां दोस्तों कोरोना संकर्वन की प्रात्यमिक्ता जाज के लिए सुदेशी रैपिड टेस्टिंग किट की खोज का गर लगबख पूरा हो गया है गंद पर आदारित इस किट के क्लीनिकल ट्रायल की सफलता के बाद अब मास टेस्टिंग की तैयारी की जा रही है पांच टेबलेट वाली इस किट को नेशनल एग्री फूड बायो टेकनलोजी में तयार किया जा रहा है इसमें पीजियाई चंदीगण के डॉक्टरों की टीम ही सयोग कर रही है इस रैपिट टेस्ट किट में पांच टेबलेट होंगी जिनने रसोईवा घर में आम तोर पर इस्तिमाल होने वाली मसालोवा खाद पदार्तों से तयार किया गया है शुरुआत में इस किट में इस्तिमाल की गई चीजों को उनके मूल रूप में लिया गया था इसके बाद कुछ खामियावा सवाल सामने आए थे जिस पर रिसर्च आने के बाद लेब में इन चीजों के सुद्ध वर्जन तयार किये गए हैं और उन्हें पांच अलग-अलग टैबलेट की शकले दी गई हैं इस रैपिट टैस्टिंग किट से जाच के लिए किसी तरह का सैंपिल लेने के जरूवत नहीं होगी ये किट पूरी तरह से गंद पर आदारित है इसमें पांच टैबलेट का सैट है डॉक्टर महेंदर विश्नोई ने बताया कि जो व्यक्ति इस किट की पांच टैबलेट की गंद को मैसूस कर सकता है उसमें कोरुना के लक्षड नहीं है और कोई वक्ति अगर दो या उससे जादा टैबलेट की गंद को मैसूस नहीं कर पा रहा है तो उसे तुरंद कोरिंटीन होने के साथ डॉक्टर की जिरूद होगी ऐसे वक्ति में कोरूना संकर्मन की संभाव अब दोस्तों अगली बड़ी ख़वर की बात करें तो वो है कि केंद्रिय स्वास एवं परिवार कल्यान मंत्राले के मताविक बीते 24 गंटों में 9 लग से अधे COVID-19 के परिक्षड किये गए हैं इसी दोरान देश में 24 गंटे के दोरान 989 मरीजों की मौत हुई हाल ही में केंद्रिय स्वास्तों मंत्राले और ICMR की प्रेस कॉंफरेंस के नीते आयोग के सदर से डॉक्टर पॉल ने देश में फिलाल 3 कोरोना वैक्सीन पर हो रहे काम का अपडेट दिया था गौर तलब है कि उसमें से एक वैक्सीन के ट्राइल का तीसरा और आखरी चेरण कल से शुरू हो गया था ड्रक्स कंट्रोलर ओफ इंडियास के अनुमती मिलने के बाद कंपनी 16 वैक्सीन का ट्राइल कर रही है इसके लिए देश के 17 इस्थानों पर ट्राइल का इंतिजाम किया गया है ट्राइल में शामिल होने वाले कुल 1600 प्रतिभागियों में से 400 प्रतिभागी इम्यूनिटी कोहर्ड का इस्सा होंगे और उन पर 3 रेशियो 1 में कोविशील्ड का ट्राइल किया जा रहा है